Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपना controlling chapter one shot video में कवर करेंगे, यानी कि इसके सारे टॉपिक एक आसान तरीके से आप कैसे याद कर सकते हो वो इस वीडियो में आज हम सीखेंगे। हालांकि हर एक टॉपिक पर मेरी ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है, बट इस वीडियो में गाइस हम एक और आसान तरीके से इस चैप्टर को सीखने वाले हैं। सो, जुड़े रहिए मेरे साथ। और दूसरी चीज़ गाइस, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने Accounts, बिजनेस, Economics से रिलेटेड डाउट मेरे से पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पर आईडी है tabitamassey या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। अब हम स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को गाइस, controlling. Controlling जो कि मैनेजमेंट का फिफ्थ फंक्शन माना जाता है, यानी कि सबसे लास्ट फंक्शन माना जाता है। आपको तो पहले पता ही है चार फंक्शन कौन से होते हैं, planning, organising, staffing, directing and पांचवा controlling, जिसे शॉर्ट फॉर्म में हम पॉस डीसी बोलते हैं, राइट। पॉस डीसी, प्लानिंग करी, ऑर्गेनाइज कर दिया कामों को, स्टाफिंग भी कर दी, लोगों को बिठा दिया, डायरेक्ट भी कर दिया उन्हें कैसे काम करना है। डायरेक्ट करने के बाद छोड़ दोगे तो काम नहीं होगा, इसलिए उन्हें कंट्रोल करके चलना बहुत ज़रूरी है। कंट्रोल को मैं गाइस बोलती हूँ चेकिंग, यानी कि जो आपने अपने एम्प्लॉयज़ को काम दिए थे उनको चेक करना controlling कहलाता है। सो controlling की डेफिनेशन भी जो है ना वो चेकिंग के ऊपर ही है। सबसे पहले controlling is a process in which क्या होता है, परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स आर सेट। भाई ये तो तय करेंगे ना हम कि हमने क्या काम उनसे करवाना है, कितना उन्हें टारगेट देना है। हालांकि ये काम प्लानिंग में ही हो जाता है, लेकिन controlling में हम उन्हें दोबारा से रिव्यू करते हैं कि भाई ये ये टारगेट है हर एक एम्प्लॉय का। सो, सबसे पहला काम परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स को सेट करना, मेजरिंग द एक्चुअल परफॉर्मेंस। अब अपने एम्प्लॉयज़ की एक्चुअल परफॉर्मेंस को हम मेजर करेंगे कि भैया तूने कितनी यूनिट बनाई। लेट सपोज मिस्टर, इसका नाम था क्या कुछ रखूं, रमेश, ठीक है, रमेश को 100 यूनिट्स का टारगेट था पर डे की और उसने बनाई 80 पर डे। तो सबसे पहले हमने उसका परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड सेट किया 100 यूनिट्स बनाने का, हमने उसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर किया 80 आई। उसके बाद हमने क्या करना है, कंपेयर करना है, comparing the actual performance with the standard performance. हमने एक्चुअल को स्टैंडर्ड से कंपेयर करेंगे। अगर देखो डिफरेंस है तो 20 यूनिट्स का, तो ये जो है डेविएशन कहलाता है। क्या कहलाता है, डेविएशन, यानी कि कमी आ गई है। सो, हमने एक्चुअल परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड्स के साथ कंपेयर करना है, finding out the deviation if any, finding out तभी करेंगे ना अगर कुछ होगी, and taking the corrective action, और करेक्टिव एक्शन लेने हैं। यानी कि अब अगर ये 20 यूनिट की इसने कमी करी तो क्यों करी भाई, पावर कट ज़्यादा हो रहा था या ये बंदा लेट आ रहा था ऑफिस में, तो ये पता लगाना। सो controlling का मेन सिंपल अगर वर्ड एक है तो वो है चेकिंग करना। तो लेकिन चेक करने के लिए कुछ तो स्टेप्स होंगे ना। तो फर्स्ट स्टेप होता है सेटिंग अ परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड। सबसे पहले परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड सेट करना एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करना, दोनों को कंपेयर करना, टेकिंग आउट द डेविएशन या एनालाइजिंग द डेविएशन, यानी कि जो भी हमारी डेविएशन आ रही है उसको फाइंड आउट करना और उसको करेक्ट करना, तो टेकिंग द करेक्टिव एक्शन। ये पांच चीज़ें मिलाकर हमारा controlling बनता है और ये पांचों चीज़ें हमें डेविएशन, अम, controlling की डेफिनेशन से मिल जाती है, जो कि उसका प्रोसेस बता देती है। यानी कि परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड सेट करना, measuring the actual performance, comparing the actual with standards, third हो गया। फोर्थ हो गया analysing the deviation, and fifth is taking corrective action. पांचों क्या है इसका प्रोसेस है। जैसे ऑर्गेनाइजिंग का भी था ना कि उसी के डेफिनेशन से उसका प्रोसेस निकलता था, यहाँ पर भी डेफिनेशन से ही प्रोसेस पता चल रहा है, तो आपको अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस ये चीज़ याद रखो, पांच चीज़ें हैं मेन controlling में, ठीक है। अब हम इसके जो प्रोसेस है उसको थोड़ा सा डीपली पढ़ते हैं, हर एक एरिया पर काम करके पढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो इसमें होता है सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स। हालांकि ये सेटिंग जो स्टैंडर्ड्स होते हैं ये प्लानिंग में ही हो जाते हैं, बट फिर भी हम उन्हें controlling तक आते आते रिव्यू तो करते हैं ना कि भैया जो हमने स्टैंडर्ड सेट करे वो सही करे या नहीं करे। अब ये जो स्टैंडर्ड सेट किए जाते हैं टू फॉर्म्स में करते हैं, क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव बोले तो in a unit, in a numbers, like जैसे यहाँ पर था हंड्रेड यूनिट था, एट्टी यूनिट था, ये क्वांटिटेटिव है, नंबर्स है। लेकिन क्वालिटेटिव क्या होते हैं जो नंबर्स में नहीं है, लाइक भाई हमारे, हमारी गुडविल जो है वो बड़ी सही रहनी चाहिए हमारे बिजनेस की, यानी कि बिजनेस हाई लेवल पर रहे, हमारे एम्प्लॉयज़ का मोटिवेशन जो है, मोराल जो है वो इंक्रीज रहे, that is the qualitative characteristics. तो इस पर भी काम किया जाता है। इसके बाद सेकेंड होता है गाइस, जब हम स्टैंडर्ड सेट कर लेते हैं उसके बाद मेजर करते हैं एक्चुअल परफॉर्मेंस को अपने एम्प्लॉयज़ की, ठीक है। और मतलब जो भी आप मेजर कर रहे हो एक्चुअल परफॉर्मेंस वो कैसे कर सकते हो, उन्होंने जो काम किया है। तो there are four ways. Personal observation, जैसे कई बार होता है हम स्टॉक चेक करते हैं तो पर्सनल ऑब्जर्वेशन लाइक गिनती करते हैं, भैया कितना सामान बना है वो गिनते हैं, है ना, that is called personal observation. Sample checking, या हमने किसी एक चीज़ को चेक कर लिया तभी भी हम जज कर लेते हैं कि हाँ बाकी काम इसका सही होगा, लेकिन अगर पहले में ही गलती निकल आई तो पता चल जाता है आगे भी कुछ ना कुछ गड़बड़ तो करी होगी। फिफ्थ, थर्ड आता है गाइस परफॉर्मेंस रिपोर्ट, यानी कि उसमें हम पूरी रिपोर्ट बनाते हैं, जैसे जो टिक मार्क करने वाली होती है, ये काम हुआ, ये काम हुआ, ये काम हुआ, तो जैसे उसकी जो लिस्ट है कामों की उसके हिसाब से उसको चेक किया जाता है, तो उसे परफॉर्मेंस रिपोर्ट कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है अकाउंटिंग रेशियो, तो जो हमने अपने Accounts में रेशियो पढ़ते हैं उसके हिसाब से हम अपने बिजनेस की परफॉर्मेंस को चेक करते हैं। सो, यहाँ पर हमने मेजरमेंट करी एक्चुअल परफॉर्मेंस की, अब हमें पता चल गया हमारा एम्प्लॉय कहाँ स्टैंड कर रहा है।
अब हम करेंगे कंपेयर उसकी परफॉर्मेंस को और जो हमने उसे स्टैंडर्ड्स दिए थे। कंपेयर करने पर अगर कोई डेविएशन फाइंड आउट होता है, यानी कि कोई कमी आती है, डिफरेंस आता है, डेविएशन बोलते हैं डिफरेंस आता है, तो हम आ जाते हैं फोर्थ स्टेप पे एनालाइज करना डेविएशन को, यानी कि कमी कहाँ आ रही है। सो, जब भी हम अपनी डेविएशन को एनालाइज करते हैं गाइस, तो दो मेन चीज़ है जो एग्जाम में पूछी ही पूछी जाती है। फर्स्ट है critical point control. Critical point control किसे कहते हैं? अब आपको जैसे नाम है ना क्रिटिकल बोले तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट को कंट्रोल करना, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको कंट्रोल करना, इसे हम की रिजल्ट एरिया भी कहते हैं। यानी कि जो मेन रिजल्ट एरिया है ना, की की बोले तो मेन रिजल्ट एरिया, उस पर फोकस करना। तो क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल का मतलब क्या होता है गाइस, जैसे कि अगर हमारी कॉस्ट जो है, जैसे अगर हमारी लेबर कॉस्ट की अगर मैं बात करूँ, नॉर्मल लेबर कॉस्ट बिजनेस की काफ़ी ज़्यादा होती है, बोले तो इसमें सैलरी वगैरह सब कुछ आता है, तो बिजनेस जैसे चलाने की जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है, लेबर कॉस्ट, वो काफ़ी होती है, क्योंकि सबको सैलरी काफ़ी जा रही होती है, हायर लेवल को ज़्यादा जा रही है, फिर लोअर लेवल को जा रही है, तो कॉस्ट ज़्यादा होती है। तो अगर इस लेवल में मतलब लेबर कॉस्ट में हमारे बढ़ोतरी हो जाती है, बहुत ज़्यादा लेबर कॉस्ट बढ़ रही है, तो यानी कि ये हमारे लिए चिंता की बात है कि भैया इतनी कॉस्ट कैसे बढ़ रही है, ठीक है। फिर दूसरी तरफ हमें पता चलता है कि हमारे जो पोस्टेज के चार्जेस है वो भी बढ़ रहे हैं। पहले हज़ार रुपये थे, आज की डेट पे पोस्टेज के चार्जेस बढ़कर हो गए दो हज़ार। अब सैलरी की अगर हम बात करें, पहले हमारी जाती थी दस लाख, आज की डेट में जा रही है तेरह लाख। तो आपकी नज़र में कौन सा ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से जिस पर बिजनेस ध्यान दे? तो बिजनेस के लिए हज़ार से दो हज़ार क्या इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस रखता है, या फिर इम्पोर्टेंस रखता है कि दस से तेरह लाख पे जाना लेबर कॉस्ट का? तो यहाँ पर बिजनेस आइडेंटिफाई करता है कि कहाँ कहाँ डेविएशन आ रहा है और हमें सिर्फ उस पर फोकस करना है जो क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल है, जो बिजनेस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर लेबर कॉस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हज़ार से दो हज़ार होना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो that is called critical point control, ठीक है। तो सबसे पहले बिजनेस ने ये पता लगा लिया कि भैया ये चीज़ तो गड़बड़ा रही है। अब सेकेंड चीज़ होता है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, यानी कि हम लोग ये अगर बढ़ भी रही है तो कितनी बढ़ रही है, क्योंकि बढ़ना बड़ा लाजमी सा है, क्योंकि महंगाई भी बढ़ती है, एम्प्लॉयज़ भी ज़्यादा रखे जाते हैं, काम भी बढ़ता है, तो लेबर कॉस्ट भी बढ़ती है। तो मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन ये कहता है to control everything is result in controlling nothing, यानी कि जब आप सब कुछ कंट्रोल करके चलना चाहते हो तो आप कुछ भी कंट्रोल नहीं कर पाते। कई बार देखा ना, जब हम अपने घर को पूरा कंट्रोल करके चलना चाहते हैं कुछ नहीं होता, वही चीज़ यहाँ पे है। तो उन्होंने बोला कि एक परमिसिबल लिमिट तक अगर आपकी लेबर कॉस्ट बढ़ती है ना तो छोड़ दो, लेकिन एक परमिसिबल लिमिट से अगर ज़्यादा बढ़ रही है तो ध्यान दो। तो यहाँ पर अगर ये तेरह लाख है और दस से तेरह हुआ तो उन्होंने बोला एक परमिसिबल लिमिट है, चलो इतना हो जाता है, ध्यान मत देना। लेकिन अगर दस से सीधा पंद्रह पे आ रहा है, सोलह पे आ रहा है तो ध्यान दो। तो एक परमिसिबल लिमिट तक हम इस चीज़ को छोड़ सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर जब हम अपने डेविएशन का पता लगाते हैं तो हम पहले अपने मेन जो अगर हमारे पास चार समस्याएं आ रही हैं तो चार में से हम छांटते हैं कि कौन सी इम्पॉर्टेंट है। जैसे कि पहली और दूसरी नंबर की प्रॉब्लम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, तो वो तो हम क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल में पता लगा लेते हैं। सेकंड में हम क्या करते हैं कि अगर ये दो प्रॉब्लम्स एक लिमिट के अंदर है तो इसे छोड़ देते हैं, अगर लिमिट के बाहर है फिर हम टेक करते हैं करेक्टिव एक्शन, यानी कि taking corrective action fifth step होता है, और हम फिर उस चीज़ को करेक्ट करने में लग जाते हैं कि आखिर ये कमी जो आई आई किस वजह से। सो गाइस ये था हमारा controlling का प्रोसेस जो कि काफ़ी आसान था, पांच ही स्टेप है। आई होप आप लोगों को याद हो गए होंगे। अब हम इसके आगे के टॉपिक करते हैं। सो गाइस अब हम स्टार्ट करते हैं अपने आगे के टॉपिक्स, जिसमें आज हम पढ़ेंगे, मतलब अब हम पढ़ेंगे controlling के फीचर्स। controlling के कौन से फीचर्स होते हैं। देखो controlling के वही सारे कॉमन से फीचर्स हैं जो आपने पहले के फंक्शंस में पढ़े हैं, जो भी प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग में। Controlling is a goal oriented function. Controlling एक गोल ओरिएंटेड फंक्शन है ऑफकोर्स, क्योंकि जितने भी सारे फंक्शन हमने करे हैं वो सारे अपने गोल को कंप्लीट करने के लिए करते हैं, राइट। यानी कि हमारे बिजनेस का मेन गोल कंप्लीट हो, इसीलिए प्लानिंग था, इसीलिए ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग और इसीलिए controlling है। सेकेंड है controlling इज अ परवेसिव, यानी कि controlling हर एक लेवल पर होता है, चाहे वो टॉप हो, मिडल हो, लोअर हो, या फिर आप किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, non government organisation, medical, school, hospital, हर जगह पर आपको controlling नज़र आएगा। क्योंकि अगर controlling नहीं होगा वहाँ पर तो चेकिंग नहीं होगी, तो काम भी कंप्लीट नहीं होगा। सो controlling को हर एक जगह पर पाया जाता है। Controlling is a continuous function, ये सबसे इंपॉर्टेंट है गाइस। जनरली मैनेजमेंट का लास्ट फंक्शन समझ के controlling को ये कहा जाता है कि वो लास्ट फंक्शन है तो उसके बाद तो उसकी ज़रूरत पड़ेगी नहीं, बट ऐसा नहीं है। जैसे जैसे बिजनेस चलता रहता है controlling की हर एक वक्त ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हर एक काम को चेक करने के लिए हमें controlling का काम करना ही पड़ता है। So controlling is a continuous function जो लगातार बिजनेस में ऑपरेट रहता है। इसके बाद है controlling is looking backward and looking forward. Backward का मतलब वो पीछे देखना और फॉरवर्ड का आगे देखना। Controlling लुकिंग बैकवर्ड क्यों है? क्योंकि इसमें हम अपने एम्प्लॉयज़ की पास्ट परफॉर्मेंस को जज करते हैं। पास्ट परफॉर्मेंस बोले तो बैकवर्ड देखना, और फॉरवर्ड क्यों है? क्योंकि हम इसमें करेक्टिव एक्शन लेके अपने आने वाली परफॉर्मेंस को सही करते हैं, तो इसलिए इसे बैकवर्ड लुकिंग भी कहा जाता है और फॉरवर्ड लुकिंग भी कहा जाता है। अब controlling की गाइस जो इम्पोर्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती है एग्जाम में। तो सबसे पहली है अक, और इसमें ना मैं आपको एक खास बात बताऊँ, एक शॉर्ट फॉर्म बताऊंगी जिससे आप इसे याद कर सकते हो। सबसे पहले इंपॉर्टेंस है controlling की अकम्प्लिशिंग ऑर्गेनाइजेशनल गोल, यानी कि controlling जो भी किया जाता है गोल को पूरा करने के लिए किया जाता है, क्योंकि जो भी हम चेकिंग कर रहे हैं तो भी उसके पीछे हमारा मकसद हमारे गोल को कंप्लीट करना है। सो अकम्प्लिशिंग ऑर्गेनाइजेशनल गोल वो तो आपको फीचर से ही पता चल गया। सेकेंड, controlling से जज करते हैं हम एक्यूरेसी ऑफ स्टैंडर्ड्स, यानी कि जो भी हमने अपने स्टैंडर्ड्स तय करे थे क्या वो सही है, वो सारी चीज़ें हमें अपने controlling में आगे पता चलती है जब हम अपनी एक्चुअल परफॉर्मेंस देखते हैं और अपने स्टैंडर्ड्स को देखते हैं कि क्या हमारे स्टैंडर्ड्स जो हमने सेट कर रखे हैं वो सही है या नहीं है। इसके बाद है making efficient use of resources, क्योंकि controlling में हम डिसाइड कर देते हैं कि हमारी परफॉर्मेंस के स्टैंडर्ड्स ये होने चाहिए, हमें अपने मटेरियल को से इतनी प्रोडक्शन करनी है, तो जो भी हमारे पास रिसोर्सेज है, चाहे वो मैन हो मतलब ह्यूमन हो या फिर मटेरियल थिंग्स हो, वो प्रॉपरली यूटिलाइज हो पाती है, क्योंकि इसमें वेस्टेज बहुत ही मिनिमम हो जाती है। इसके बाद है fourth, ensuring order and discipline, क्योंकि controlling का मेन मकसद ही चेकिंग है। controlling क्या है? चेकिंग करना। सो, यहाँ पर हमारा ऑर्डर एंड डिसिप्लिन मेंटेन रहता है बिजनेस में, क्योंकि हमें पता है कि हमारी हर एक एक्टिविटी जो है हमारे गोल की तरफ होनी चाहिए। चेकिंग हो रखी है, काफ़ी जगह पर आप देखते हो सीसीटीवी वगैरह लगे होते हैं ताकि जो है एम्प्लॉयज़ प्रॉपर ढंग से काम कर सकें। तो इसलिए ऑर्डर एंड डिसिप्लिन जो है कंट्रोल जब आप करके चलते हो तो प्रॉपर मेंटेन रहता है। वहीं पर आप कंट्रोल करना छोड़ दो, आपके लेबर काम करेगी ही नहीं और काम ना होंगे। तो अगर ऑर्डर एंड डिसिप्लिन करना है तो controlling करके चलना पड़ेगा। इसके बाद है इम्प्रूविंग एम्प्लॉयज़ मोटिवेशन, यानी कि एम्प्लॉय का मोटिवेशन कैसे इंप्रूव करता है controlling, क्योंकि controlling में हम ऑलरेडी उसको बता देते हैं भैया तेरे से ये चीज़ें एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड है, हम ये चाहते हैं कि तू इतनी यूनिट्स तो बनाए, तो क्योंकि स्टैंडर्ड्स तय हैं तो उसका मोटिवेशन रहता है कि भाई मुझे अपने स्टैंडर्ड्स तो कंप्लीट करके ही रहने हैं, तो इसलिए उसका मोटिवेशन जो है, मोराल जो है वो इंक्रीज रहता है। इसके बाद है facilitating coordination in action. So controlling जो है वो एक्चुअल में कोऑर्डिनेशन को हमारे बिजनेस में ऑपरेट करता है, क्योंकि controlling की वजह से ही हर एक काम जो है प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज होकर गोल ओरिएंटेड गोल की तरफ अपने जा रहा होता है। इसलिए जो भी uh, हमारे चाहे जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उन सब में controlling होने की वजह से कि काम एक जगह का होगा तभी दूसरी जगह का होगा, तो कंट्रोल होता है तभी हमारे गोल्स कंप्लीट होते हैं और कोऑर्डिनेशन हमें पूरी प्रॉपर तरीके से देखने को मिलता है। कब? जब हम कंट्रोल करके चलते हैं, वरना आप डिपार्टमेंट्स को छोड़ दो, कंट्रोल नहीं है, कोऑर्डिनेशन भी नहीं होगा। सो कोऑर्डिनेशन तभी ऑपरेशन में आता है जब कंट्रोल होता है। सो, अब ये जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंस इसकी पेपर में पूछी भी जाती है कि किसके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। तो अगर आपको ये याद करनी और याद नहीं हो रही तो इसके फर्स्ट फर्स्ट वर्ड है एक अंकल हैं, इनका नाम है फेम जी। क्या नाम है इनका? फेम जी, बोले तो F A M E जी। तो इन अंकल को आपको याद रखना है, ये अंकल थोड़े से कंट्रोल करके चलते हैं, थोड़े से खड़ूस हैं बट थोड़े चीज़ों को कंट्रोल करके चलते हैं, टोपी वोपी लगाते हैं, तो इनको याद रखो। इनका नाम क्या है? फेम जी। फेम बोले तो एफ बोले तो facilitating coordination in action, A बोले तो अकम्प्लिशिंग ऑर्गेनाइजेशनल गोल, एम बोले तो making efficient use of resources, E बोले तो ensuring order and discipline, J बोले तो judging accuracy of standards and I बोले तो इम्प्रूविंग एम्प्लॉयज मोटिवेशन। सो आपको ये तो याद करनी है बट आप कोई भूल ना जाओ, इसलिए आपको ये वर्ड याद रखना है फेम जी, कि अगर हमारे पास छः है, क्योंकि पेपर के समय पर हमारे माइंड में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं, तो फेम जी वर्ड याद रहेगा तो आपको पता है कि F A M E J I नाम से छः इंपॉर्टेंस है हमारी controlling की, ठीक है। अब हम बात करते हैं गाइज रिलेशनशिप जो कि प्लानिंग एंड controlling के बीच में क्या है, जो कि इंपॉर्टेंट है। हालांकि वो अभी जो 21 से 22 का हमारा एग्जाम है उसमें नहीं आ रही, बट आने वाले टर्म्स में तो आएंगी, तो उसको हम पढ़ते हैं। देखो रिलेशनशिप प्लानिंग और controlling, हालांकि प्लानिंग जो है वो फर्स्ट फंक्शन है हमारे मैनेजमेंट का, जबकि controlling जो है वो लास्ट फंक्शन है, बट फिर भी ये दोनों इंटरलिंक्ड है। कैसे इंटरलिंक्ड है? देखो कैसे इंटरलिंक्ड है। Controlling take place on the basis of the standard develop by planning, क्योंकि हमने प्लानिंग में भी उसके प्रोसेस में पढ़ा था कि हम अपने स्टैंडर्ड तय करते हैं, तो प्लानिंग में जब हमारे ऑलरेडी स्टैंडर्ड तय हो जाते हैं सो controlling उसी के बेस पर किया जाता है। सो, जो प्लानिंग में हमने अपने स्टैंडर्ड तय करे थे तभी तो हम उनको कंट्रोल कर पा रहे हैं, इसलिए कहा जाता है controlling take place on the basis of standard develop by planning. And इसका सेकंड जो मीनिंग निकाला जाता है गाइस, जो वो प्लानिंग जो होती है उसी में हम अपने स्टैंडर्ड्स को तय करते हैं कि ये चीज़ें हमने प्लान करी है कि इतने यूनिट्स तो बनने चाहिए, ये प्लानिंग में ही हम लोग डिसाइड करते हैं, क्योंकि ये एक जो है थिंकिंग प्रोसेस होता है, right. Planning is a thinking process, तो उसमें हम सोचते हैं, बट controlling जो है वो उसे एक्चुअल uh, में परफॉर्म करता है। So controlling take place on the basis of the standard develop by planning. So जो प्लानिंग में हमने सोचा कि ये ये स्टैंडर्ड है, इतना इतना एम्प्लॉय से हमें काम कराना है, ये ये काम होने चाहिए, सो वही उसके बेसिस पर ही controlling करी जाती है। सो दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हुए, अगर प्लानिंग नहीं होती तो controlling भी नहीं होगा। इसीलिए कहा जाता है planning without controlling is nothing. अगर आप प्लानिंग करके बैठे हो, कंट्रोल नहीं कर रहे, तो कोई भी काम कंप्लीट नहीं होगा, बिजनेस नहीं चल पाएगा without controlling. So planning without controlling is nothing. Planning कुछ भी नहीं है controlling के बिना। सो कंट्रोल अगर हमने अपने बिजनेस में नहीं किया तो प्लानिंग का कोई भी मतलब नहीं लगता, प्लानिंग इज मीनिंगलेस, कुछ भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद थर्ड है guys, planning is prescriptive and controlling is evaluative. Planning जो होता है वो पहले से प्रिस्क्रिप्टिव है, यानी कि डिसाइड कर देना हाँ ये ये काम होना चाहिए, लेकिन controlling इवेल्युएटिव है, वो उस चीज़ को चेक करती है कि क्या ये काम हो रहा है एक्चुअल में या नहीं। जो मैंने आपको इसमें बताया फर्स्ट वाले में कि प्लानिंग जो है वो सोचना है, वो समझना है, लेकिन जो controlling है वो उसे एक्चुअली एग्जीक्यूट करना है। सो, इसीलिए controlling को इवेल्युएटिव नेचर का कहा जाता है कि हम उसमें एक्चुअल में इवेल्युएट करते हैं कि हमारा काम हो रहा है या नहीं हो रहा। प्लानिंग तो दिमाग में सोच लिया ना सौ यूनिट बनानी है, बट बन रही है या नहीं बन रही ये controlling में डिसाइड होता है। Planning is and controlling both are forward looking, दोनों ही आगे देखना है और दोनों ही बैकवर्ड लुकिंग भी है। क्यों? क्योंकि प्लानिंग में भी हम फ्यूचर के लिए प्लानिंग करते हैं और controlling में जो भी हम करेक्टिव एक्शंस लेते हैं वो फ्यूचर के लिए लेते हैं कि भैया हमें आगे की परफॉर्मेंस हमारी सही होनी चाहिए। सो, दोनों ही कदम आगे के लिए हैं, लेकिन दोनों ही बैकवर्ड लुकिंग क्यों बोला जाता है? क्योंकि प्लानिंग जो भी करी जाती है, अब न्यू प्लानिंग जो करी जाएगी वो पीछे देख के अपने पुराने प्लान्स को देखकर करी जाती है कि कमियाँ कहाँ रही, कहाँ गलतियाँ रहीं। वैसे ही controlling भी बैकवर्ड लुकिंग है क्योंकि इसमें जो भी हम लोग चेकिंग करते हैं वो प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड्स को करते हैं जो कि पहले बन चुके हैं, तो उसमें भी हम बैकवर्ड देखते हैं। सो, इसलिए दोनों को पीछे देखना भी कहा जाता है, आगे देखना भी कहा जाता है। सो गाइज ये controlling का एक छोटा सा चैप्टर था। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा, लेकिन अगर फिर भी कोई आपके मन में डाउट है, कोई केस स्टडी है, तो आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो। Thank you.